नमस्कार दोस्तों, S N ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हम एक बार फिर आपके बीच उपस्थित हुए हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के cbt एग्ज़ाम के क्वेश्चनों को लेकर के। हमारे पास 30 जनवरी 2022 का जो cbt एग्ज़ाम में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन cbt एग्ज़ाम में दिए हुए थे, आए हुए थे, उन क्वेश्चनों को हमारे पास स्टूडेंट ने भेजा हुआ है। उसी क्वेश्चनों का आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो एग्ज़ाम तो 30 तक ही था, एग्ज़ाम अब समाप्त हो गया है, लेकिन एक नई अपडेट है जो cbt एग्ज़ाम से ही है। जिन स्टूडेंट का बैक था वो बैक का भी exam date, cbt exam date back का आ गया है, जो 1 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। तो वो स्टूडेंट जिनका बैक का एग्ज़ाम देना है cbt, वो इस क्वेश्चनों को और जितने इसके पीछे क्वेश्चन हुए हैं उन सभी क्वेश्चनों को वो स्टूडेंट जिनका बैक पेपर देना है वो अच्छे से आज ही से वो लोग देखना स्टार्ट कर दें, क्योंकि बैक पेपर का cbt एग्ज़ाम 1 फरवरी को स्टार्ट होने जा रहा है। एडमिट कार्ड पब्लिश हो गया है, तो वो स्टूडेंट इस वीडियो को अच्छे से इन क्वेश्चनों को देखेंगे और समझेंगे। फिर भी किसी क्वेश्चन में यदि उनको डाउट हो जाता है तो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और दोस्तों, साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जो भी स्टूडेंट बैक पेपर का एग्ज़ाम देने वाले हैं, यदि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का है या W C S workshop calculation का है, वो इस बार के जितने भी ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन हुए हैं उन सभी क्वेश्चनों का हम एनालिसिस करके हर डेट का करके अपने चैनल पर प्लेलिस्ट बना करके अपलोड किया हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं। और यदि किसी स्टूडेंट का बैक पेपर डब्ल्यू सी एस का देना है तो डब्ल्यू सी एस के भी एग्ज़ाम का एनालिसिस करके प्रत्येक दिन के पेपर कैसा रहा, सब क्वेश्चनों को कलेक्शन करके उसको भी प्लेलिस्ट में अपलोड किया हुआ है। यदि जिनका डब्ल्यू सी एस का पेपर है तो वो क्वेश्चनों को देख लेंगे तो उनका काम एग्ज़ाम में बन जाएगा, क्योंकि आप भी देखे होंगे कि क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो रिपीट हो रहे हैं तो इसमें तो अब क्वेश्चनों का कलेक्शन ज़्यादा हो गया है ना।
सात आठ दिन, दस दिन डब्ल्यू सी एस का पेपर चला, सात आठ दिन इसका भी पेपर ट्रेड थ्योरी का भी चला, तो क्वेश्चनों का कलेक्शन बहुत हो गया है। आप इन क्वेश्चनों को भी टोटल अगर आप अच्छे से देख करके जाते हैं तो जिनका बैक पेपर देना है उन स्टूडेंटों को काम बन जाएगा। तो वो स्टूडेंट जिनका बैक पेपर 1 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, वो स्टूडेंट इस वीडियो को काफ़ी अच्छे से देखें, समझें और किसी क्वेश्चन में डाउट हो जाता है तो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देंगे। और दोस्तों साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों हम आपके लिए मेहनत करके क्वेश्चनों को लाते हैं, स्टूडेंट से मंगाते हैं, तो आप भी थोड़ा सा इस चैनल के प्रति अपना सपोर्ट दिखाइए और इस चैनल को सब्सक्राइब कराइए और कर दीजिए प्लीज़ दोस्तों, क्योंकि हम एक नई सीरीज लाने वाले हैं जो एक घंटे शाम को डब्ल्यू सी एस और एक घंटे इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी की सीरीज चलाएंगे। तो इसके लिए हमें यूट्यूब द्वारा भी परमिशन नहीं मिल पा रहा है, जिससे आपसे हम बार-बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप सभी छात्र इस चैनल को सपोर्ट कर दें, जिससे आप अधिक संख्या में इस चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो हमें यूट्यूब द्वारा अनुमति ऑनलाइन पढ़ाने की मिल जाएगी। उसके बाद हम बेहतर से बेहतर आपके बीच कंटेंट लाने का प्रयास करेंगे। तो इसी उम्मीद के साथ कि आप इसका कुछ सकारात्मक हमको रिजल्ट देंगे, इसी उम्मीद के साथ चलिए हम आज 30 जनवरी के क्वेश्चनों को देखते हैं कि किस 30 जनवरी के क्वेश्चन का लेवल इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का कैसा रहा। तो दोस्तों ये जो 131 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि संपर्कों का नाम है जिससे एक्स के रूप में दर्शाया गया है। तो ये जो पूरा सर्किट है, ये जो पूरा सर्किट है, इसमें ये जो फ्यूज है और ये जो है एनसी है, नॉर्मल क्लोज है, और ये जो है नॉर्मल ओपन है, एनओ है, नॉर्मल ओपन है, और ये जो है थर्मल ओवरलोड रिले है। लेकिन पूछा गया है क्वेश्चन में इस पॉइंट को, तो इस पॉइंट को हम कहते हैं संपर्कन, एक्सिलरी कॉन्टैक्ट पॉइंट, यानी ऑप्शन नंबर सी जो दिया हुआ है एक्सिलरी कॉन्टैक्ट, सहायक संपर्कन, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये 132 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा कि एसी मोटर स्टेटर वाइंडिंग का प्रकार क्या है। ये फिगर से आप देख करके आपको बताना है कि ये एसी मोटर में ये किस प्रकार की बाइंडिंग है। तो ये जो बाइंडिंग है ये सिंगल लेयर बास्केट बाइंडिंग होती है। जब इसको हम बाइंडिंग को करते हैं तो ये बांस के जो टोकरी बनती है उसकी आकृति ये दे देती है, इसीलिए इस बाइंडिंग का जो नाम होता है सिंगल लेयर बास्केट बाइंडिंग होता है। जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है सिंगल लेयर बास्केट बाइंडिंग, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो एक सौ एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि एसी तीन कला इंडक्शन मोटर की स्लिप गति की गणना कीजिए, इसके लिए फार्मूला क्या होगा। स्लिप प्रतिशत पूछ रहा है तो स्लिप परसेंट इक्वल टू होता है N S minus N R upon N S I into hundred होता है। एन एस जो है सिंक्रोनस स्पीड है और एन आर जो है रोटर स्पीड है, अपान ये जो है सिंक्रोनस स्पीड है आई इंटू हंड्रेड है। यही स्लिप परसेंट का फॉर्मूले होते हैं। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है N S minus N R upon N S into hundred, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ ए ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था 125 नंबर, इसमें कह रहा है कि तीन कला स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर की स्लिप गति की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। यहाँ केवल स्लिप पूछ दिया तो स्लिप के लिए फॉर्मूला होता है N S minus N R. यहाँ केवल स्लिप पूछा है इसलिए synchronous speed minus rotor speed का जो अंतर आएगा वो स्लिप होगा। यहाँ जो ऑप्शन ए दिया हुआ है slip equal to N S minus N R, यानी ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये 126 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा कि नियंत्रण सर्किट का प्रकार क्या है। ये जो है एनसी है, नॉर्मल क्लोज है, ये जो है एनओ है, नॉर्मल ओपन है, और ये जो है थर्मल ओवरलोड रिले है, इसका नाम थर्मल ओवरलोड रिले है, और ये जो है ये एक कैपेसिटर है। तो इसमें जो ये सबका कॉम्बिनेशन से जो सर्किट बना है, इस सर्किट का नाम क्या है, तो इस सर्किट को हम एचिंग सर्किट कहते हैं। ऑप्शन जो ए है वो इसमें दिया है एचिंग नियंत्रण, यानी ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था 127 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि एसी मोटर के स्टेटर में कुल विद्युतीय डिग्री की गणना करने के लिए किस फार्मूले का प्रयोग किया जाता है। एसी में स्टेटर में total electrical degree, total electrical degree equal to होता है 180 इंटू पोल। याद रखिएगा, total electrical degree equal to होता है 180 इंटू पोल। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है कुल इलेक्ट्रिकल डिग्री इक्वल टू 180 अपान स्लॉट गलत हो जाएगा। बी जो दिया हुआ है total electrical degree equal to 180 into slot, ये भी गलत हो जाएगा। सी जो दिया हुआ है कुल इलेक्ट्रिकल डिग्री इक्वल टू 180 अपान पोल, अपान पोल नहीं होता है, गुणा पोल होता है, इसलिए बी गलत हो जाएगा। डी ऑप्शन जो दिया हुआ है कुल इलेक्ट्रिकल डिग्री इक्वल टू 180 इंटू पोल, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये फिगर दिया हुआ था और इसमें कह रहा कि ये कौन सा परीक्षण किया जा रहा है। तो ये नीचे वाला जो हिस्सा देख रहे हैं ये ग्राउलर है और ग्राउलर में ही ये बाह्य ग्राउलर है और ये इसके ऊपर आर्मेचर रखी गई है और इस आर्मेचर के ऊपर ये हेक्सा ब्लेड रखी गई है। इसमें जो टेस्ट किया जा रहा है वो शॉर्ट सर्किट टेस्ट किया जा रहा है। शॉर्ट सर्किट में ये हेक्सा ब्लेड रख करके किया जाता है। इसमें जहाँ पे इस आर्मेचर में कॉइल जो डाली गई है वहाँ जहाँ पे ये कॉइल शॉर्ट होगी वहाँ पे ये जो हेक्सा है वो ज़्यादा वाइब्रेट करने लगेगी। जब ज़्यादा वाइब्रेट करने लगेगी अर्थात ये पता हो जाएगा, ये क्लियर हो जाएगा कि वहीं पे जिस स्थान पे हेक्सा ब्लेड ज़्यादा वाइब्रेट कर रही है उसी स्थान पे कॉइल जो है वो शॉर्ट हो गई है। तो ऑप्शन जो ए है वो ओपन कॉइल टेस्ट नहीं, बी जो है शॉर्ट कॉइल टेस्ट यानी लघु पथित कुंडलन परीक्षण, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 119 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि वार्निश से पहले रिवाइंडिंग आर्मेचर को गर्म क्यों किया जाता है। कभी भी मोटरों की रिवाइंडिंग करने से पहले उसमें हम हीट देते हैं, गर्म हवा को भेजते हैं। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि उसके आर्मेचर के स्लॉट या स्टेटर के स्लॉट में जो नमी है वो समाप्त हो जाए, हमको अच्छा इंसुलेशन मिल सके।
क्योंकि बॉडी का जो इंसुलेशन होता है नियम के अनुसार एक मेगा ओम से अधिक होना चाहिए। यदि नमी होगी तो इंसुलेशन रेजिस्टेंस कम बताएगा और नमी रहेगी तो अगर वाइंडिंग हो जाती है तो भी वाइंडिंग को शॉर्ट होने की संभावना रहेगी। इसी को बचाने के लिए हम नमी पहले, नमी को हटाने के लिए सबसे पहले हम उसको हीट देते हैं या उसमें गर्म हवा भेजते हैं ताकि हमको अच्छा इंसुलेशन मिल सके और नमी को बाहर निकाल सकें। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है इससे नमी को बाहर निकालने के लिए, यानी ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 120 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी कंपाउंड मोटर के घूर्णन की दिशा कैसे बदली जाती है। तो ध्यान देना इस क्वेश्चन में कि डीसी कंपाउंड मोटर है, अगर ये डीसी शंट मोटर रहता या सीरीज मोटर रहता तो हम क्या करते, या तो आर्मेचर वाइंडिंग के कनेक्शन बदल देंगे तो मोटर की घूर्णन दिशा बदल जाएगी, या इसके फील्ड वाइंडिंग के भी हम कनेक्शन की दिशा बदल देते हैं तो मोटर के घूर्णन की दिशा बदल जाएगी। दोनों में, शंट और सीरीज दोनों में, यदि सीरीज हो या शंट हो, दोनों वाइंडिंग दोनों को एक साथ बदलते हैं, जैसे आर्मेचर और शंट फील्ड दोनों को एक साथ बदल दिए तो मोटर की घूर्णन दिशा नहीं बदलेगी। आर्मेचर और फील्ड दोनों में से किसी एक की ही घूर्णन दिशा अगर हम एक का ही कनेक्शन बदलते हैं तो मोटर की घूर्णन दिशा बदल जाएगी। लेकिन कंपाउंड मोटर में क्या होता है कि कंपाउंड मोटर में सीरीज और शंट फील्ड दोनों बाइंडिंग होती है और साथ ही साथ एक आर्मेचर बाइंडिंग होती है। तो इसमें अगर हम सीरीज वाइंडिंग को बदलते हैं तो कंपाउंड जो मोटर होता है वो दो टाइप का होता है, डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर और कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर। तो इसमें कंडीशन क्या होता है कि अगर हम इसके वाइंडिंग के कनेक्शन बदल दिए, अर्थात अगर सीरीज वाइंडिंग के कनेक्शन बदल दिए, तो अगर वह मोटर डिफरेंशियल है तो कम्युलेटिव हो जाएगी, आ यदि शंट फील्ड वाइंडिंग के कनेक्शन बदल दिए तो भी वो मोटर यदि कम्युलेटिव है तो डिफरेंशियल हो जाएगी। तो इसी उसकी विशेषता ना है ये, क्योंकि ये अगर डिफरेंशियल है तो वो अपनी भी उसकी विशेषता है, तो उसके हम फील्ड वाइंडिंग के कनेक्शन बदल दिए तो वो मोटर का कनेक्शन ही बदल जाएगा। वो मोटर का जो गुण है वो डिफरेंशियल से कंपाउंड या कंपाउंड कम्युलेटिव या कम्युलेटिव से डिफरेंशियल बदल जाएगा। इसी विशेषता को बनाए रखने के लिए और उसके बाद हम इसकी रोटेशन की, घूर्णन की दिशा बदलनी है तो कंपाउंड मोटरों में विशेषता बनाए रखना और साथ ही साथ उसकी घूर्णन दिशा बदलने के लिए हम केवल कंपाउंड मोटर में आर्मेचर के कनेक्शन को बदलते हैं। यदि हम कंपाउंड मोटरों में आर्मेचर वाइंडिंग के कनेक्शन को बदल दिए तो बिना विशेषता बदले मोटर की घूर्णन दिशा बदल जाती है। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है आर्मेचर धारा की दिशा बदलकर, यानी ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा, क्योंकि इसके फील्ड वाइंडिंग के अगर कनेक्शन बदलेंगे तो ये कंपाउंड मोटर की जो विशेषता है वो बदल जाएगी। चूँकि विशेषता बदलना नहीं है, केवल घूर्णन दिशा बदलना है, तो कंपाउंड मोटरों की विशेषता बनाए रखना और साथ ही साथ उसकी घूर्णन दिशा बदलना हो तो एक ही उपाय है, वो उपाय है कि आर्मेचर के कनेक्शन को हम बदल दें। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसको इस फिगर में देख करके आपको बताना है कि ये कौन सी मोटर है। आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ सप्लाई है और यहाँ फेज है, यहाँ न्यूट्रल है, और इस सप्लाई के समानांतर में ये ए वन ए टू वाली आर्मेचर है और इस आर्मेचर के ठीक समानांतर में E one E two winding की एक शंट फील्ड वाइंडिंग है। अर्थात सप्लाई के पैरेलल में ये आर्मेचर भी है और सन और इस आर्मेचर के समानांतर में ये शंट फील्ड वाइंडिंग है। तो ऐसा जब भी कनेक्शन होगा वो कनेक्शन कहलाएगा शंट मोटर का। इसलिए यहाँ जो ये मोटर, ये डायग्राम बनाया गया है ये शंट मोटर का है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, शंट मोटर। यदि इसी कनेक्शन में यदि ये चीज़ यहाँ न रह के अगर यहाँ रहता तो ये जो मोटर कहलाती अब, और इसको हम इस सीरीज फील्ड वाइंडिंग बनी है तो इसको हम डी वन डी टू से प्रेजेंट करते, तो अब ये जो मोटर आएगी ये सीरीज मोटर हो जाएगी। फिलहाल इस डायग्राम को देख के बताना था तो ये शंट मोटर का होगा जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है डीसी शंट मोटर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो पैंसठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर में करंट की दिशा किस नियम से निर्धारित की जाती है। वो डीसी मोटर है तो डीसी मोटर में करंट की दिशा निर्धारित करने के लिए फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम होता है। ऑप्शन जो है डी में दिया हुआ है फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यदि डीसी मोटर का प्रिंसिपल कहता तो वो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम होता।
और यदि मोटर और जनरेटर दोनों में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए कहता तो वो भी फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम होता। और जिस प्रकार मोटर का प्रिंसिपल फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम होता है, उसी प्रकार जनरेटर का प्रिंसिपल फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम होता है। और राइट हैंड ग्रिप रूल और राइट हैंड पाम रूल, ये जो है इस नियम से सीधे धारावाहिक चालक में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए ये दोनों नियम लगाए जाते हैं। तो फिलहाल यहाँ डी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि डीसी मोटर में करंट की दिशा निर्धारित करने के लिए कहा है तो उसमें हम फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम प्रयोग करेंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, ये छाछठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि DC shunt motor armature coil ली गई धारा की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। तो डीसी शंट मोटर है तो इसमें टर्मिनल वोल्टेज का जो फार्मूला होता है V equal to E B plus I A R A होता है। ये जो फार्मूला है ये मोटर के लिए होता है। अगर यही कहता कि जनरेटर के लिए क्या होता तो केवल यहाँ प्लस है ना, तो यहाँ जनरेटर में माइनस हो जाएगा। तो इसमें आर्मेचर करंट पूछा है, तो आर्मेचर करंट जब हम निकालेंगे तो मोटर में यहाँ प्लस करेंगे तो इसको इधर करेंगे तो माइनस हो जाएगा। यानी फाइनली जो ये फार्मूला बनेगा वो ये बनेगा कि V minus E B upon R A equal to I A, ये फार्मूला फाइनली बनेगा। ऑप्शन जो यहाँ आप देखेंगे तो सी नंबर ऑप्शन में दिया हुआ है कि I A equal to V minus E B upon R A, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। याद रखिएगा ये जो है आर्मेचर करंट है, ये जो है आर्मेचर रेजिस्टेंस है, ये जो है टर्मिनल वोल्टेज है और ये जो है उत्पन्न वोल्टेज है, यानी इसको ईएमएफ भी कहते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये इकसठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी, डीसी मोटर की गति की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। तो डीसी मोटर की गति का फॉर्मूला होता है N equal to E B upon phi होता है। एन जो है गति है, ई बी जो है बैक ईएमएफ है और फाई जो है फ्लक्स है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है N equal to E B upon phi, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो बासठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि चार पोल डीसी मोटर की आर्मेचर में डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग का फार्मूला क्या होता है। यदि लैप बाइंडिंग है तो जितने पोल होंगे उतने पैरेलल रास्ते भी होंगे, अर्थात यहाँ जो है पोल चार दिया है तो पैरेलल रास्ते भी चार हो जाएंगे। लेकिन इसमें एक कंडीशन लगा दिया कि ये डुप्लेक्स बाइंडिंग है, यानी इसके पैरेलल रास्तों में दो से हमको गुणा करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ डुप्लेक्स दिया हुआ है। तो चार दूनी का आठ, ये आठ रास्ते हो जाएंगे। अगर यहाँ ट्रिप्लेक्स दिया रहता तो तीन से हम गुणा करते, अगर यहाँ पे क्वाड्रुप्लेक्स दिया रहता तो यहाँ हम चार से गुणा करते। तो यहाँ दो दिया था इसलिए दो से गुणा किए थे, चार दूनी का आठ, आठ पैरेलल रास्ते होंगे। और जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये तिरसठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। तिरसठ नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि डीसी मोटर में आर्मेचर के घूमने की दिशा कौन सा नियम बताता है। तो डीसी मोटर में आर्मेचर की घूमने की दिशा जो ज्ञान निर्धारित की जाती है वो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से ज्ञात की जाती है, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगर यही क्वेश्चन पे डीसी जनरेटर में आर्मेचर घूमने की दिशा निर्धारित करने के लिए कहता तो उस कंडीशन में फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम होता। और ये जो दोनों नियम है, राइट हैंड पाम रूल और राइट हैंड ग्रिप रूल, वो सीधे धारावाही चालक में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए ये दोनों फार्मूले लगाए जाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 36 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि आर्क वेल्डिंग में किस प्रकार के डीसी जनरेटर का प्रयोग किया जाता है। तो आर्क वेल्डिंग हो और चाप वेल्डिंग हो, इस दोनों में जो मोटर प्रयोग की जाती है वो डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर प्रयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगर एप्लीकेशन की दृष्टि से देखा जाए तो शंट जनरेटर का जो एप्लीकेशन होता है वो centrifugal pump, electroplating, battery charging में किया जाता है। सीरीज जनरेटर का प्रयोग अगर हम जानेंगे तो इसका प्रयोग होता है डीसी पारेषण लाइन में हुए वोल्टेज ड्रॉप को पूरा करने के लिए श्रेणी जनरेटर का प्रयोग किया जाता है। और कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर का प्रयोग हम straight line railway lathe machine और इलेक्ट्रोप्लेटिंग में करते हैं। फिलहाल यहाँ आर्क वेल्डिंग में कहा था तो आर्क वेल्डिंग हो या चाप वेल्डिंग हो, इन दोनों वेल्डिंग में डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर का प्रयोग किया जाता है, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये सैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर में तरंग बाइंडिंग की विशेषता क्या है। तरंग बाइंडिंग यानी इंग्लिश साइड में आप देखेंगे तो वेव बाइंडिंग है। वेव बाइंडिंग का प्रयोग हम उच्च वोल्टेज और कम धारा में किया जाता है, उच्च वोल्टेज और कम धारा में। और यदि लैप बाइंडिंग होगी तो लैप बाइंडिंग ठीक वेव बाइंडिंग की उल्टी लगाई जाती है। लैप बाइंडिंग को हम वहाँ प्रीफर करते हैं जहाँ पे करंट जो होती है वो हाई होती है, वोल्टेज जो होता है लो होता है। और वेव बाइंडिंग वहाँ हम प्रीफर करते हैं जहाँ वोल्टेज हाई हो और करंट लो हो। तो यहाँ वेव बाइंडिंग का कहा है तो वेव बाइंडिंग में ये कंडीशन लगेगा, मतलब वोल्टेज ज़्यादा हो और करंट कम हो। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन जो ए दिया हुआ है कम धारा कम वोल्टेज, ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। बी जो है उच्च धारा कम वोल्टेज, ये तो उच्च धारा कम वोल्टेज ये लैप बाइंडिंग का कंडीशन हो गया, तो ये भी गलत हो गया। सी जो है कम धारा उच्च वोल्टेज, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ कहा कि कम धारा तो यहाँ कम धारा है, उच्च वोल्टेज यानी हाई वोल्टेज है ये है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है। तो आप ध्यान रखिएगा, जनरेटर हो अल्टरनेटर हो, इसमें जो प्रेरित ईएमएफ होता है वो गतिज प्रवृत्ति का होता है। और ट्रांसफार्मर जो होता है ना, तो ट्रांसफार्मर में जो प्रेरित ईएमएफ होता है वो स्थैतिक मतलब स्टैटिक प्रेरित ईएमएफ होता है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। यहाँ पे कह रहा है कि गतिशील प्रेरित ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है, तो फार्मूला होता है B L V sine theta जो होता है। ऑप्शन जो दिया हुआ है सी, ऑप्शन नंबर सी में B L V sine theta, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये बारह नंबर, इसमें कह रहा है कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का प्रयोग किया जाता है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए राइट हैंड पाम रूल का प्रयोग किया जाता है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, दाहिने हाथ की हथेली का नियम, राइट हैंड पाम रूल का, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम जो होता है मोटर के आर्मेचर घूमने पर लगाया जाता है, और जनरेटर में आर्मेचर के घूमने पर जो लगाया जाता है वो फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तेरह नंबर, इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर के किस भाग को दिखाया गया है। तो डीसी जनरेटर के जिस भाग को आप देख रहे हैं इस भाग को कहते हैं हम बॉडी फ्रेम, या इसका दूसरा नाम होता है योक। इसको तीन नामों से जाना जाता है। यहाँ जो दिया हुआ है डी ऑप्शन में दिया हुआ है फ्रेम या योक, या इसी पे कह सकते हैं आप बॉडी, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि ये कौन सी जनरेटर है। आप ध्यान से देखेंगे तो इसको बाहर से डीसी सप्लाई दिया जा रहा है, मतलब बाहर से डीसी सप्लाई देने का मतलब हो गया कि ये सेल्फ एक्साइटेशन जनरेटर नहीं है। सेल्फ एक्साइटेशन जनरेटर रहती तो इसमें बाहर से डीसी सप्लाई देने की आवश्यकता नहीं होती। तो शंट जनरेटर जो होता है वो सेल्फ एक्साइटेशन होता है, तो इसमें बाहर से डीसी दी जा रही नहीं होगा। सीरीज जनरेटर भी सेल्फ एक्साइटेशन होता है, ये भी नहीं होगा। कंपाउंड जनरेटर भी सेल्फ एक्साइटेशन होता है, ये भी नहीं होगा। अर्थात ये बाहर से जो डीसी सप्लाई दी जा रही है ये सेपरेटली एक्साइटेशन जनरेटर होगा, अलग से उत्तेजित जनरेटर होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, ये एट नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया गया है। तो जनरेटर द्वारा हम ऊर्जा का रूपांतरण करते हैं, वो जनरेटर को मैकेनिकल ऊर्जा मतलब यांत्रिक ऊर्जा को हम विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं जनरेटर द्वारा। यदि मोटर का कहता तो मोटर में हम विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलते हैं। तो यहाँ जनरेटर का पूछा है, इसलिए हम यहाँ मैकेनिकल देंगे, यांत्रिक ऊर्जा, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये आज का अंतिम क्वेश्चन होगा नाइन नंबर। इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर की फील्ड वाइंडिंग का क्या नाम है। ये पोल है, इस पोल पे फील्ड वाइंडिंग की गई है और ये जो है पोल शू है। पोल शू का काम जो होता है ये फील्ड वाइंडिंग को सपोर्ट देने का काम होता है, और साथ ही साथ स्टेटर और यो स्टेटर और आर्मेचर के बीच जो एयर गैप है उसमें फ्लक्स को समान रूप से फैलाने का काम जो होता है वो पोल शू का ही होता है। यहाँ जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये किस प्रकार का जनरेटर है, तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें करंट की फ्लो का दिशा जो दिखाया गया है, एक ऐसे दिखाया गया है और एक ऐसे दिखाया गया है, मतलब इसमें करंट की फ्लो की दिशा जो है वह एक दूसरे के विपरीत है। तो जब करंट का फ्लो एक दूसरे के विपरीत होता है तो वो जो जनरेटर या मोटर होता है वो डिफरेंशियल होता है। तो यहाँ जो है ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर।
तो उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। फिर भी किसी क्वेश्चन पे डाउट हो जाता है तो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और यदि दोस्तों आप, आपको हमारा एक्सप्लेन करने का तरीका अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों इस वीडियो को, इन क्वेश्चनों को कलेक्शन करने में हमको बहुत मेहनत करते हैं, तो आपसे भी हम एक निवेदन करते हैं, एक छोटी सी आपको काम करना है, वो छोटा सा काम जो है वो आप इस चैनल को हमारी मेहनत को देखते हुए आप थोड़ा सा इस चैनल को सपोर्ट कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हमको सपोर्ट मिलेगा तो हम और अच्छा से अच्छा आपके बीच कंटेंट लाने का प्रयास करते रहेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं, हमारी ये वीडियो पहली बार दोस्तों देख रहे हैं, तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।